नमस्कार स्वागत है आप साभी का मैं हूँ आपके साथ जोधी आज का यूग टेक्ट्नोजी का यूग है और टेक्नोजी के इस यूग में ज़ादतर काम इंटरनेट से ही होते हैं व्यक्ति को कुछ भी अगर करना है तो वो इंटरनेट का अस्तमाल करके अराम सी कर सकता इंटरनेट ने तो जैसे युग में क्रांती ही ला दी है आपको बता दे कि इंटरनेट का ही सबसे महत्कून फंक्शन है सर्च इंजन इंटरनेट पर मौझूद करोड़ों वेबसाइट में से आपको आपके काम की वेबसाइट तक पहुचाने का काम ये सर्च इंजन छुटकियों मकर देते हैं अब यू तो इंटरनेट पर कई सर्च इंजन मौझूद हैं लेकिन इन में से सबसे ज्यादा अगर लोग प्रिय सर्च इंजन है तो वह है गूगल, जी हाँ, और गूगल का नाम गणित के शब्द गूगोल से लिया गया है, जो मूल रूप से एक है और इसके पीछे 100 है, दुनिया भर के लोग जो इंटरनेट का इस्तिमाल करते हैं, उ इससे में रोजाना इस्तिमाल होने वाले इस सर्च इंजन को किसने बनाया है, इसके खोज किसने की है, ये सवाल तो हमेशा आपके दिमाग में आता ही होगा तो आज हम आपको न सिर्फ इसके सवाल का जवाब देंगे, बल्कि गूगल से जुड़ी और भी कुछ रोचक जानकारिया आपको बताएंगे, तो जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर दिखेगा गूगल के खोज 4 सित्वर 1998 को लेरी पेज और सर्गे ब्रिन ने की थी, गूगल के संस्थापक लेरी पेज का पूरा नाम लॉरेंस एडवर्ड पेज है, जबकि गूगल के दूसरे संस्थापक सर्गे ब्रिन का पूरा नाम सेर्गेई मिखाईलेविच ब्रिन है आपको बता दे कि लेरी पेज और सरगे प्रिन ने गूगल के उपर शोध करना साल 1996 में ही शुरू कर दिया था तब ये दोनों ही स्टेंट फोर्ड विश्वे त्याले मैं PhD के छात्र से और वहीं गूगल का शोध करते समय एक तीसरा इंसान भी इसमें शामिल था जिसका नाम है स्कॉट हशन स्कॉट ने गूगल का एल्गोरिदम बनाने के लिए बहुत सी कोडिंग की थी लेकिन गूगल बनने से पहले ही वो इस पोर्जेक्ट से अलग हो गई इसलिए गूगल के संस्थापक के तौर पर स्टॉक का नाम नहीं लिया जाता है आपको बता दें कि वो स्कॉट रोबोटिक्स की फिल्ड में दिल्चश्पी रखते थे उन्होंने साल 2006 में अपनी एक कंपणी भी खोली थी जिसका नाम विलो गैरेज रखा गया था साल 2014 में ये कंपणी बन कर दी गई थी वहीं अगर गूगल के संस्थापकों की संशिप में बात की जाए तो आपको बता दें कि गूगल की खोज करने वाले लेरी पेज का जन्म 26 मार्च 1973 को मिशिगन अमेरिका का हुआ था वहीं लेरी के पिता कार विक्टर पेज सीनियर मिशिगन विश्वित याले से कंप्यूटर विक्यान में पीस्टी धारक थे वही लेरी की मा की अगर बात करें तो ग्लोरिया भी Michigan University के Lyman Bricks College में कम्प्यूटर प्लांट के प्रशिक्षक के तौर पर काम कर दी थी वही लेरी के माता पिता की कम्प्यूटर में गेहन रूची होने की वज़े से ही उनका भी रूचान इस छेत्र के प्रती बढ़ा और उन्होंने University of Michigan से कम्प्यूटर साइंस में अपनी Bachelor of Science की टिग्री हासिल की थी इतना ही नहीं लेरी ने इसी विश्विद्याले में Master of Science की टिग्री भी लिए और कॉलेज में अपनी शिक्षा हासिल करते हुए ही लेरी ने Inc.Jet Printer भी बनाया था उनका मानना था कि Inc.Jet Cartages का इस्तिमाल करके बड़े बड़े पोस्टर्स को सस्ते दामों में प्रिंट किया जा सकता है वही गूगल के दूसरे सापक सर्गे ब्रिंट की अगर बात करें तो उनका जन्म 21 अगस्त 1973 को मौस्को रूस में हुआ था सर्गे के मातापिता मौस्को स्टेट उनिवस्टी के सनातक थे जो कि सर्गे के जन्म के बाद में अमेरिका शिप्ट हो गए थे जहां सर्गे के पिता अमेरिका की मैरिलेंड विश्विद्याले में गणित के प्रोफेसर थे वही सरगे की माँ नासा के गोडाड स्पेस फ्लाइट सेंटर में शोध करता थी सरगे ने मात्र 19 साल के उम्र में ही मेरिलेंड विश्विद्याले के कम्प्यूटर साइंस में असनातक की डिग्री हासिल कर ली थी और इसके बाद से उन्होंने स्टेंटफोर्ड विश्विद्याले में ही कम्प्यूटर साइंस में आगे की पढ़ाई जारी रखी जहां पीएजजी करने के दौरान ही उनकी मुलाकात लेरी पैसे हुई थी इपन दोनों ने अपनी कम्पनी गूगल को सबसे पहले साल 1998 में अपनी दोस्त सुनान विस्की के गैरिज में शुरू किया था वो मेंलो पार्क केलिफोनिया यानि अमेरिका में स्तित था बाग में जैसे जैसे कम्पनी में लोग जुड़ते गए इसके ओफिस बदते गए और अभी भी अगर बात करें तो गूगल की 50 से ज़्यादा देशों में 70 से भी ज़्यादा ओफिसे हैं वही अगर इसके हेड ओफिस की बात करें तो गूगल का हेड़कॉर्टर 16 सा एमपी थीटर पार्क वे में माउंटेन व्यू केलिफोनिया अमेरिका में स्तित है गूगल के इस हेड़कॉर्टर का नाम गूगल प्लेक्स रखा गया है ये तो रही गूगल के खोश की बात लेकिन आज के समय में लेरी पेज और सरगे बिन दोनों के पास मिलाकर गूगल के कुल 14 प्रतिशत शेर है बाकी शेर पब्लिक के पास है अब किसी भी कमपनी के मालिक बनने के लिए कम से कम 51 प्रतिशत शेर होना जरूरी है इसलिए ये कहा जा सकता है कि कोई भी एक गूगल का वास्तविक मालिक नहीं है बलकि गूगल एक सारवजिनिंग कमपनी के रूप में एल्फाबेट की सायक कमपनी है जिसके CEO सुन्दर पिचाई है अब बात करते हैं गूगल से जुड़े कुछ और रोचक तक्थियों के बारे में जिन्हें आप शायद आज से पहले नहीं जानते होंगे गूगल का एल्गोरिदम बनाते समय इसके संस्था पक लेरी पेज और सर्गे प्रिन ने सबसे पहले इसका नाम रनवे है जहां किसी अन्य विमान को उतरने की अनुमती नहीं है वहीं अमेरिका में गूगल अपने किसी भी कर्मचारी की प्रित्ति हो जाने पर उसके पती या पत्नी को उस कर्मचारी की 50% वेतन अगले 10 साल तक देता है साल 2010 से गूगल हर हफ़ते और सतन एक कमपनी का अधिरान कर रहा है तो यह थी गूगल से जुड़ी कुछ रोचिक जानकारी है अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के बेचित जरूर शेयर करें और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए फॉलो क करें माराचेन